हेलो लवली पीपल, मैं कल्पिता Beauty9 से। बहुत लोगों को मेकअप करना पसंद है लेकिन मेकअप करना आता नहीं है, या फिर बहुत लोग जो हैं सीख रहे हैं मेकअप लेकिन बहुत सारी दिक्कतें आती है मेकअप करते समय। तो मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ कि जो लोग न्यू मेकअप सीख रहे हैं किस तरीके से मेकअप कर सकते हैं। बहुत ही इजी लुक दोस्तों मैंने यहाँ पर क्रिएट किया है और ये इजी करना आपके लिए बहुत ही आसान होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अब चलिए स्टार्ट करते हैं makeup tutorial के साथ। तो चलिए जी शुरू करते हैं टोनर के साथ। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी जोविस से ये फेस टोनर। टोनर के बाद हमें ज़रूरत है शिया बटर की। मैं आपको बता दूं कि अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं यूज़ करेंगे तो आपका मेकअप जो है बिल्कुल भी सेट नहीं होगा और अच्छे से नहीं होगा, क्योंकि मॉइस्चराइज़ करना स्किन को बहुत ही ज़रूरी है स्किन को हाइड्रेटेड रखने के लिए। अब हम यूज़ कर लेंगे प्राइमर और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ नायका से ये प्रेप मी अप प्राइमर। उसके बाद अब हम यूज़ कर लेंगे वैसलीन। इससे जो है आपके लिप्स हाइड्रेटेड रहेंगे। अगर आप Beginners हैं, आप अभी-अभी मेकअप करना सीखे, तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपको आई मेकअप कर लेना चाहिए, ताकि आप जो भी आई शेडो यूज़ कर रहे हैं अगर वो गिर रहा है आपके फेस पर तो रॉ फेस पर गिरे। फाउंडेशन लगाने के बाद अगर वो गिरेगा तो आपका पूरा मेकअप जो है मैसअप हो जाएगा। इसीलिए पहले ही जो है आप अपने आईज़ का मेकअप कर लें। यहाँ मैं यूज़ करूँगी क्रायोलन से सुप्रा कलर पैलेट। अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर लूँगी। दोस्तों अब मैं यूज़ करूँगी मेबेलिन फिट मी से ये कॉम्पैक्ट पाउडर इसे सेट करने के लिए।
यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी ट्रेंड ब्यूटी से ये आई पैलेट जिसका नाम है टेम्पटिंग। दोस्तों यहाँ सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी ट्रांजिशन शेड और इसका नाम है लॉ ऑफ एफ्रिकेशन। इस पैलेट में इसका नाम ऐसे दिया गया है। दोस्तों इसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये लाइट ब्राउन शेड जिसका नाम है रिस्की। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने ब्लेंडिंग की है, बहुत ही इजी ब्लेंडिंग की है। मैंने सिर्फ ऊपर की तरफ अपने ब्रश को घुमाया है कलर अप्लाई करके। दोस्तों अब मैं यूज़ करूँगी सेम पैलेट से ये शेड जिसका नाम है डिज़ायर, और बहुत ही हल्के हाथों से सिर्फ यहाँ बीच में मैं ऐसे लगाऊंगी। और अब आप हाथ से जो है उसे अच्छे से इवन आउट कर लें। डिफरेंस आप देख सकते हैं दोनों आंखों में।
तो जी यहाँ पर इतना कंप्लीट हो गया है हमारा आई मेकअप और अब हम चलते हैं लाइनर की तरफ। लाइनर के लिए मैं यूज़ करूँगी मेबेलिन फिटमी से ये जेल लाइनर। अब हम चलते हैं फाउंडेशन की तरफ और फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ करूँगी एलेकॉल प्रो से ये फाउंडेशन जिसका शेड है नेचुरल। इसे ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ करूँगी ये काबुकी ब्रश जो है पीएसी से और इसका नंबर है 246।
दोस्तों, अपना गला जो है आप कवर करना ना भूलें बिल्कुल भी, वरना कलर जो है अलग-अलग दिखता है फेस का और गर्दन का। और साथ ही अपने कानों को भी कवर कर लें। ब्यूटी ब्लेंडर से आपको इसे ब्लेंड कर लेना है। अब मैं यूज़ करूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर मेबेलिन फिट मी से, और इसको आपको सर्कुलर मोशन में लगाना है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से। क्लॉकवाइज मतलब जिस तरीके से घड़ी का कांटा घूमता है, और एंटी क्लॉकवाइज मतलब उसका उल्टा। अब इसके बाद हम कर लेंगे पाउडर कॉन्टूरिंग, जिसके लिए मैं यूज़ करूँगी ADS से मेरा कॉन्टूर पैलेट। अब मैं यूज़ करूँगी ये supra colour palette from Kryolan highlight करने के लिए अपने फेस को। इस, इसमें से मैं यूज़ कर रही हूँ शेड नंबर FS45।
दोस्तों मैं आपको बता दूं, हाईलाइटिंग करने से आपके फेस के फीचर्स बहुत ही ज़्यादा शार्प दिखते हैं, इसीलिए हाईलाइटिंग करना चाहिए। और यहाँ मैंने पाउडर कॉन्टूरिंग की है, ज़्यादा कॉन्टूर नहीं किए हैं मैंने, क्योंकि Beginners के लिए पाउडर कॉन्टूरिंग बहुत ही सेफ़ है। और अब मैं यूज़ कर लूँगी ब्लशर। ब्लशर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मिस क्लेयर से ये ब्लश पैलेट, जिसमें से मैं यूज़ करूँगी टेराकोटा शेड। और ये होता है टेराकोटा शेड। इसमें हमारे पास मैट ब्लश भी है, शाइनी ब्लश भी है, तो मैं आज मैट ब्लश का यूज़ करूँगी। फिर एक बार मैं चेहरे की पाउडरिंग कर लूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर से। दोस्तों अब मैं लगा लूँगी हाइलाइटर, और हाइलाइटर मैं यूज़ कर रही हूँ ट्रेंड ब्यूटी से। ये है आई पैलेट जिसका नाम है नेचुरली न्यूड, और ये है मेरे पास दो हाईलाइटिंग शेड, जिसमें से मैं इस पीच शेड का इस्तेमाल करूँगी।
दोस्तों अब लगा लेंगे मस्कारा और यहाँ पर मैं फेक आई लैशेस का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरी नेचुरली आई लैशेस लॉन्ग हैं, तो उन्हें मैं किस तरीके से थिक मस्कारा अप्लाई करके लॉन्ग दिखाऊंगी ये मैं आपको दिखाना चाहती थी। तो उसके लिए सबसे पहले जो चीज़ आपने करनी है बता देती हूँ आपको। तो जी सबसे पहले कर्ल कर लेंगे हम आई लैशेस को। दोस्तों अब मैं यूज़ करूँगी मेबेलिन से ये मस्कारा जिसका नाम है कोलोसल। ये एकदम वाटरप्रूफ है, बहुत ज़िद्दी। तो देखिए अब आपको नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ पहले मस्कारा अप्लाई करना है, ठीक है, और इसे गोल गोल घुमाते हुए अप्लाई करना है इस तरीके से। वैंड को आपको यूं गोल घुमाना है।
दोस्तों, अब मैं यूज़ करूँगी इस पैलेट से ये dark brown shade under eyes के लिए। अब बारी है आईब्रोज़ की, जिसके लिए मैं यूज़ करूँगी मेबेलिन से ये मस्कारा, क्योंकि मुझे बहुत थिक आईब्रोज़ नहीं पसंद है, तो मैं सिर्फ हल्का सा जो है मेरे हाफ ड्राई मस्कारा से फिल कर लेती हूँ। दोस्तों, अब मैं यूज़ करूँगी नायका का ये लिप पैलेट, जिसमें यूज़ कर रही हूँ ये ब्राउन शेड, और इस पैलेट का नाम है फ्लावर चाइल्ड।
दोस्तों last but not least makeup fixer का हम इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ एल ए गर्ल प्रो से ये लॉन्ग लास्टिंग सेटिंग स्प्रे। तो दोस्तों कंप्लीट होता है यहाँ पर हमारा मेकअप लुक। I hope कि जो भी Beginners हैं उनको समझ में आया होगा कि मेकअप कैसे करना है। दोस्तों बहुत ही इजी ट्यूटोरियल मैंने आज आपको यहाँ पर बताया है। I hope आप सबको समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर पूछिए, मैं ही कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और अपने डाउट्स और जो भी आपके मन में थॉट्स हैं इस वीडियो के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए be happy, keep smiling and I love you all. Bye.